हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उप्चार नुस्के में हम चैनल उप्चार नुस्के में डेली एक लेटिस वीडियो अप्लोड करते हैं यदि आप हमसे जूरना चाहते हैं तो आज ही हमारे चैनल उप्चार नुस्के को सब्सक्राइब करें साथ ही ब लिहत अनुखी और अद्भुद्विद्या है जो तिस अनुसार हम व्यक्ति को देखे और जाने भी नहीं उस व्यक्ति के बारे में उसके राशी को अधार मान कर व्यक्ति के सभाव का अनुमान लगा सकते हैं आज इस वीडियो में हम आपको सबे 12 राशिया दिखाएंगे ज जाने अपने बारे में चुने इन में से कोई एक राशी सबसे पहले बात करेंगे उन लोगों की जिनोंने मेस राशी चुनी हैं मेस राशी के लोग दिल के बहुत साप और प्यारी होते हैं ये गलत को गलत और सही को सही कहने में बिलकुल भी नहीं इचके जाते इन्हें इ ये किसी भी हाल में अन्याय को बरदाश नहीं कर सकते इसी के साथ इनकी कम जोरी इनका गुस्सा होता है अब बात करेंगे उन लोगों की जिन्होंने व्रिशब रासी को चुना है व्रिशब रासी के लोग अपनी राए और मानेताओ को लेकर काफि जित्ती होते हैं ये सब की हां मेहां मिलाते तो जरूर हैं लेकिन करते खुद के मन की हैं आलंकि यदि इन्हें कोई सही राए दे तो ये उनकी बातों का मान भी खूब रखते हैं कई बार ये अपने कारियो में बहुत जल्द बाज़े दिखा देते हैं पर रेडाम सब रोव सफलते की रहा कठीन हो जाती है अब बात करेंगे उन लोगों की जिन्होंने मिथुन राश्री को चुना है मिथुन राश्री के जातकों की इमेजिनेशन पावर काफी तेज होती है जिस कारण ये अपने लोगों की जिन्होंने करकराश्री को चुना है करकराश्री के लोग बहुत जादा ही सवेदनशी यानी एमोशनल होते हैं ये बहुत जल्द ही किसी की भी बातों को अपने दिल से लगा बैठते हैं जिसके कारण कई बार ये अपने खास मित्रों से भी दूर हो जाते हैं ल हैं यह अपने कामों को लेकर बहुत ही जिम्म्मेदार होते हैं इसके साथ इनके सबसे बड़ी कमजोरी यह होती है कि यह सेवींक करना बिल्कुल भी नहीं जानते और खुले हाथों से पैसे खर्च करते हैं। अब बात करेंगे उन लोगों की जिन्होंने कन्या राशी को चुना है। अब बात करेंगे उन लोगों की जिन्होंने व्रशिक रासी को चुना है। अब बात करेंगे उन लोगों की जिन्होंने धनु राशी को चुना है। अब बात करेंगे उन लोगों की जिन्होंने मका राशी को चुना है। मकर राशी के जातक दिल के बहुती प्यारे और दुसरों की तकलीफों में सांदेने वाले होते हैं। ये किसी को भी तकलीफ में नहीं देख सकते और नहीं अपने कारण किसी का दिल दुखाना इन्हें पसंद होता है। इसी के साथ इनकी सबसे बड़ी कमजोरी है होती है कि ये कई बार बहुत जल्द ही अन्य लोगों की बातों में आ जाते हैं और अपना ही नुकसान कर बैठते हैं। अब बात करेंगे उन लोगों की जिन्होंने कुमबर आशी को चुना है। लगन होती है। ये मस्तमोला होकर अपनी जिन्दगी को इन्जोई करते हैं। हालांकि इन्हीं के साथ इनकी ये कमजोरी होती है कि ये किसी बड़ी करठीन परिसिती में बहुत जल्द ही घपरा जाते हैं। जिसके कारण ये लोग समस्याओ को सुलजाने में ज़्यादा समय ले लेते हैं। दोस्तों अगर आपको इस सभी जानकारिया पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल उप्चार नुसकी को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले।